नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं आप सभी छात्रों को JPSC की इस कोर्स में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। तो आज हम ECONOMICS पढ़ने जा रहे हैं। ECONOMICS एक ऐसा सब्जेक्ट जो कि अधिकतर छात्रों की रुचि इसमें नहीं होती है, लेकिन मैं पूरी कोशिश करूंगा आप सभी के लिए कि मैं यहां पर ECONOMICS एक अच्छे ढंग से और झारखंडी वे में पढ़ाने की पूरी कोशिश करूंगा। यकीन कीजिए, आपको जो भी क्लासेस कराई जाएंगी उसमें आपको पूरा कंसेप्ट बता दिया जाएगा, उसका PDF आपको यहीं पे अपलोड कर दिया जाएगा और एमसीक्यू क्वेश्चन भी करा दिए जाएंगे, उसके लिए आप निश्चित रहिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज कुछ परिचय से कि आखिर अर्थशास्त्र है क्या और उसके कितने प्रकार हैं और उनसे संबंधित कुछ छोटी-मोटी जानकारियां आज के इस वीडियो से हम समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले शब्द ये आता है, प्रश्न आपसे ये पूछा जाएगा कि आखिर अर्थशास्त्र है क्या। परीक्षा में तो पूछेगा नहीं, मान चल के चलते हैं कि अगर आपसे किसी ने पूछ दिया कि अर्थशास्त्र है क्या तो आपका जवाब क्या होगा। तो मैं आपको बता दूं कि किसी क्षेत्र के अर्थव्यवस्था का अध्ययन अर्थशास्त्र कहलाता है। लेकिन किताबी भाषा में अगर आपको जानना हो तो अर्थशास्त्र सामाजिक विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन, वितरण, विनिमय और उपभोग का अध्ययन किया जाता है। मैंने क्या बताया? सामाजिक विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत वस्तुओं और सेवाओं के प्रोडक्शन का हो गया, वितरण का, विनिमय और उपभोग का अध्ययन किया जाता है। अर्थशास्त्र जो शब्द है ना, वो सांस्कृतिक शब्द है और अर्थ का मतलब होता है धन और शास्त्र की संधि से बना है। अर्थ और शास्त्र की संधि से बना है हमारा शब्द अर्थशास्त्र, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है धन का अध्ययन। ये बात भी आप याद रख लीजिएगा। आगे मैं आपको बता देना चाहूंगा कि अर्थशास्त्र को दो भागों में बांटा गया है, एक माइक्रो ECONOMICS और एक मैक्रो ECONOMICS. अभी तक आपने सिर्फ अर्थशास्त्र क्या है ये डेफिनेशन जाना, लेकिन यहां पर हम समझेंगे कि व्यष्टि अर्थशास्त्र क्या होता है और समष्टि अर्थशास्त्र क्या होता है। तो मैं आपको बता दूं कि व्यष्टि जो अर्थशास्त्र होते हैं यानी कि सूक्ष्म अर्थशास्त्र, वो परिवार, छोटे स्तर के कंपनियों का अर्थव्यवस्था का अध्ययन जो है वो व्यष्टि अर्थशास्त्र कहलाता है। मतलब कि मैं आपको बता दूं कि व्यष्टि अर्थशास्त्र छोटे स्तर के जो है उसके अध्ययन से संबंधित होता है, जैसे व्यक्ति, परिवार, फर्म, उद्योग, विशेष वस्तु का मूल्य, ये सब छोटे-छोटे जो हैं वो व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत आता है। आपको ये ध्यान रखना है कि व्यष्टि जो अर्थशास्त्र है, माइक्रो ECONOMICS जो है, इसमें हम परिवार या छोटे स्तर की कंपनियों के अर्थव्यवस्था का अध्ययन करते हैं। जबकि दूसरा आता है हमारा मैक्रो ECONOMICS अर्थात समष्टि अर्थशास्त्र। इस अर्थशास्त्र में देश या राज्य की राज्य व्यवस्था यानी कि अर्थव्यवस्था का हम अध्ययन करते हैं, अर्थात बड़े पैमाने पर इसकी अध्ययन की जाती है। जैसे मैं आपको बता दूं कि देश या राज्य की अर्थव्यवस्था का अध्ययन जैसे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, विदेशी विनिमय, राजस्व, बैंकिंग, ये सब क्या हो गए, ये बड़े पैमाने पर हो गए। तो ये हमारा कहलाएगा समष्टि अर्थशास्त्र। तो दो चीज मैंने बताया, अर्थशास्त्र क्या है, तो किसी क्षेत्र की अर्थव्यवस्था का अध्ययन अर्थशास्त्र कहलाता है। मैंने बताया कि अर्थशास्त्र को दो भागों में बांटा जाता है, एक व्यष्टि अर्थशास्त्र जिसमें हम छोटे-छोटे जो हैं जैसे कि परिवार या छोटे स्तर की कंपनियों की अर्थव्यवस्था का अध्ययन करते हैं, उसको व्यष्टि अर्थशास्त्र कहा जाता है। जबकि दूसरी बात मैंने बताया समष्टि अर्थशास्त्र, जिसमें देश या राज्य की अर्थव्यवस्था का अध्ययन किया जाता है, यानी कि बड़े पैमाने की बात हो रही है। तो ये हो गया हमारा मैक्रो ECONOMICS. अब एक बहुत ही चर्चित किताब के बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा। आगे बढ़-, बढ़ने से पहले आपने सुना होगा और प्रश्न भी पूछा है कि अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखा है। क्योंकि बहुत कोई को लग रहा होगा कि ये अर्थशास्त्र जो किताब है वो ECONOMICS पे ही लिखा गया है, यानी कि अर्थशास्त्र पे ही लिखा गया है, लेकिन ऐसा नहीं है। अर्थशास्त्र की जो रचना है वो चाणक्य ने किया था, जिसका दो और भी नाम है, विष्णुगुप्त या कौटिल्य। ये भी प्रश्न पूछ सकता है, इसके द्वारा किया गया था। लेकिन इस अर्थशास्त्र पुस्तक में राजनीतिक शास्त्र और लोक प्रशासन के बारे में बताया गया था। ये जो पुस्तक लिखा गया था ना, वो राजनीतिक शास्त्र और लोक प्रशासन के संबंधित था। तो ये भी प्रश्न पूछ सकता है कि अर्थशास्त्र नामक पुस्तक जिसकी रचना चाणक्य ने की थी वो किससे संबंधित है, किस विषय में ये लिखा गया था। ठीक है, राजा और प्रजा की शासन व्यवस्था के बारे में इस पुस्तक में बताया गया था, मैं आपको बता दूं। अब आगे बढ़ते हैं, यहां से हमारा चैप्टर स्टार्ट होता है। अगर ये प्रश्न पूछेगा कि अर्थशास्त्र के पिता कौन है, तो आप इसका उत्तर कीजिएगा एडम स्मिथ। जी हाँ, एडम स्मिथ को, एडम स्मिथ को अर्थशास्त्र का पिता कहा जाता है। मैं आपको बता दूं, इन्होंने एक किताब लिखा था वेल्थ ऑफ नेशन, 1776 ईस्वी में इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी। इसके लिए इनको एडम स्मिथ को अर्थशास्त्र के पिता भी कहा जाता है, जिसमें इन्होंने कहा था कि अर्थशास्त्र जो है वो धन का विज्ञान है। तो तीन प्रश्न यहां से निकल कर आए कि अर्थशास्त्र के पिता किसे कहा गया है, दूसरा वेल्थ ऑफ नेशन की किताब जो है उसको किसने लिखा है, ये दूसरी बात हो गई, और धन का विज्ञान है ये बात किसने कहा था, तो एडम स्मिथ ने कहा था अपनी पुस्तक वेल्थ ऑफ नेशन में, जिसका प्रकाशन 1776 ईस्वी में किया गया था। ठीक है, अब आगे मैं आपको बता दूं, कार्ल मार्क्स, आपने नाम सुना होगा, इन्होंने भी एक पुस्तक लिखा था दास कैपिटल करके, कार्ल मार्क्स के बारे में। इन्होंने बताया कि अर्थशास्त्र जो है इसका उद्देश्य मानव समाज की प्रगति के नियम की खोज करना है। अलग-अलग वैज्ञानिक जो हैं, अलग-अलग लोग अलग-अलग तर्क दे रहे थे अर्थशास्त्र के विषय में। वहीं पर कार्ल मार्क्स ने भी अपना एक तर्क दिया कि अर्थशास्त्र जो है उसका उद्देश्य मानव समाज की प्रगति के नियम की खोज करना है। जैसे कि मैंने बताया कि धन का विज्ञान है, ये बात एडम स्मिथ ने कहा है, लेकिन कार्ल मार्क्स ने कहा कि ये अर्थशास्त्र का उद्देश्य मानव समाज की प्रगति के नियम की खोज करना है। जबकि रॉबिन्सन, जो तीसरे व्यक्ति के बारे में मैं आपको बता दूं, उसने ये बात कहा कि अर्थशास्त्र जो है वह वास्तविक विज्ञान है। तो तीन चीज आप याद रखिएगा कि एडम स्मिथ ने क्या बात कहा था, कार्ल मार्क्स ने क्या बात कही थी अर्थशास्त्र के विषय में, और रॉबिन्सन ने क्या बात कहा था। ये सारे टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, टू द पॉइंट पढ़ा रहा हूं, इधर उधर कुछ भी नहीं बता रहा हूं आप सभी के लिए। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अर्थशास्त्र के क्या जो अर्थव्यवस्था है उसके प्रकार और कुछ टर्म जो आपको समझने में काफी परेशानी होती है उसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले अर्थव्यवस्था के प्रकार में हम पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को समझने की कोशिश करेंगे। आखिर ये पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है क्या? तो मैं आपको बता दूं कि ऐसी आर्थिक व्यवस्था जिसमें उत्पादन के साधन पर निजी स्वामित्व हो, अर्थात राज्य का हस्तक्षेप सीमित हो, उसको हम पूंजीवादी अर्थव्यवस्था कहेंगे। मैं आपको बता दूं कि ऐसी आर्थिक व्यवस्था जो है जिसमें प्राइवेटाइजेशन बहुत ही ज्यादा हो और जो सरकार का हो वो हस्तक्षेप बिल्कुल ही सीमित हो, इसको हम पूंजीवादी अर्थव्यवस्था कहेंगे। मैंने क्या कहा कि आर्थिक व्यवस्था जिसमें उत्पादन के साधन पर निजी स्वामित्व हो, प्राइवेटाइजेशन मैंने बात कहा है, वो हो, उसको हम पूंजीवादी अर्थव्यवस्था कहेंगे। उदाहरण के तौर पे यूएस है, ब्रिटेन हो गया, यूएसए, ब्रिटेन, ये इत्यादि। ठीक है, तो ये आपने समझ लिया। दूसरा आता है हमारा समाजवादी अर्थव्यवस्था क्या है। तो समाजवादी अर्थव्यवस्था ऐसी अर्थव्यवस्था जहां पर धन संपत्ति का स्वामित्व और वितरण राज्य के नियंत्रण में होती है, उसको हम कहेंगे समाजवादी अर्थव्यवस्था। अर्थात सरकार के नियंत्रण में होता है, उसको हम कहेंगे समाजवादी अर्थव्यवस्था। अगर ठेठ भाषा में मैं आपको बताऊं तो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था किसको कहेंगे? जहां पर निजी स्वामित्व ज्यादा हो, निजी के हाथों में सब कुछ ज्यादा हो, और समाजवादी अर्थव्यवस्था उसको कहेंगे जहां पे गवर्नमेंट के हाथों में ज्यादा कुछ हो। अगर ठेठ भाषा में ये बात समझे जाए तो ठीक है। तो ये चीज दोनों आपने समझ लिया। अब मैं आपको बात करना चाहूंगा कि मिश्रित अर्थव्यवस्था। आपने भी पढ़ा होगा कि भारत जो है एक मिश्रित अर्थव्यवस्था है भारत में, लेकिन आखिर मिश्रित अर्थव्यवस्था होता क्या है इसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे। तो ऐसी अर्थव्यवस्था जिसमें सार्वजनिक और निजी स्वामित्व का मिश्रण हो उसको क्या कहेंगे? मिश्रित अर्थव्यवस्था। अर्थात निजी स्वामित्व भी हो और सरकार की भी स्वामित्व हो, यानी कि सार्वजनिक भी स्वामित्व हो, तो इस अर्थव्यवस्था को क्या कहा जाता है? मिश्रित अर्थव्यवस्था कहा जाता है। तो I hope कि आपको ये तीनों पॉइंट क्लियर हो गया होगा। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था जहां पर निजी स्वामित्व ज्यादा हो, समाजवादी जहां पर मैंने बता दिया कि सरकार के हाथों में सब कुछ नियंत्रण होता है, और तीसरा जहां पर दोनों हो उसको बोलेंगे मिश्रित अर्थव्यवस्था। अर्थात आपको टाटा कंपनी भी यहाँ पे नजर आ रहा है जो कि प्राइवेट कंपनी है, और दूसरा सेल जो कि ये गवर्नमेंट कंपनी है। तो ये मिश्रित अर्थव्यवस्था के अंतर्गत आता है। अगला जो आता है वो आता है हमारा खुली अर्थव्यवस्था, ठीक है, और बंद अर्थव्यवस्था। ये दोनों टर्म आपको समझने की आवश्यकता है। जैसे मैं आपको बता दूं कि खुली अर्थव्यवस्था किसको बोलेंगे। जैसे कोई भी देश, एक देश दूसरे देश से व्यापार करता है, वहां पे आयात और निर्यात करता है, यानी कि इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का कार्य करता है, वहां पर जो प्रतिबंध होता है वो न्यूनतम हो, उसको बोलते हैं खुली अर्थव्यवस्था, यानी कि खुल के व्यापार किया जा सकता है, आयात और निर्यात का जो काम है वो खुली रूप से किया जा सकता है, उसको हम कहेंगे खुली अर्थव्यवस्था। उदाहरण के लिए यूएसए और सिंगापुर। लेकिन बंद अर्थव्यवस्था जो है वो आता है कि आयात और निर्यात पर पूरे तरीके से प्रतिबंध होता है, उस अर्थव्यवस्था को क्या कहेंगे? बंद अर्थव्यवस्था। अर्थात एक देश दूसरे देश से जो संबंध है, व्यापारिक संबंध है, वहां पर उसमें प्रतिबंध होता है, वहां पर नहीं बनाना संभव नहीं होता है, पूर्ण प्रतिबंध होता है, उसको कहेंगे बंद अर्थव्यवस्था। दो बात कहा, खुली अर्थव्यवस्था, आयात और निर्यात पर न्यूनतम प्रतिबंध, और दूसरा बात मैंने कहा बंद, जहां पर आयात और निर्यात ना हो उसको हम कहेंगे बंद अर्थव्यवस्था।
लेकिन ऐसा होता नहीं है जनरली। उदाहरण के लिए कुछ संदर्भों के साथ ये कहा जा सकता है कि उत्तर कोरिया जो है वो बंद अर्थव्यवस्था के में शामिल होता है, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया कुछ टर्म आज और बेसिक बातें मैंने बताया कि आखिर अर्थव्यवस्था होता क्या है, अर्थशास्त्र के प्रकार क्या हैं। और मैं आपको बता दूं एक प्रश्न का टाइप यहां से भी पूछा जाता है अर्थशास्त्र में कि प्रमुख जो किताबें लिखी गई हैं उसके बारे में। तो मैंने बता दिया आपको पहला यहां पर कि वेल्थ ऑफ नेशन जो पुस्तक है वो 1776 में एडम स्मिथ ने लिखा था, ठीक है, जिसमें उन्होंने क्या कहा था मैंने आपको बता दिया। दास कैपिटल मार्क्स जो लिखा था कार्ल मार्क्स ने 1867 में। Nature of significance of economic science इसने लिखा था रॉबिन्सन ने लिखा था, और प्रिंसिपल ऑफ ECONOMICS मार्शल ने लिखा था, और फाउंडेशन जो है ऑफ इकोनॉमिक एनालिसिस ये सैमुअल सैमुअल्सन ने लिखा था। तो ये पांच किताबें मैंने आप सभी के बीच लिखा है। उम्मीद करूंगा कि प्रश्न आपके यहीं से पूछे जाएंगे। तो बेसिक टर्म मैं आपको फिर से एक बार रिवीजन करा देता हूं कि ECONOMICS के विषय में मैंने बताया कि ECONOMICS क्या है, सामाजिक विज्ञान की वह शाखा जिसमें वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन, वितरण, विनिमय और उपभोग का अध्ययन करते हैं। अर्थशास्त्र शब्द संस्कृत शब्द जैसे कि अर्थ और शास्त्र के संधि से बना है, जिसका अर्थ होता है धन का अध्ययन यानी कि अर्थशास्त्र। मैंने बताया कि दो भागों में बांटा गया है अर्थशास्त्र को, एक व्यष्टि अर्थशास्त्र में और एक समष्टि अर्थशास्त्र में। व्यष्टि अर्थशास्त्र जहां पे छोटे व्यक्तित्व इकाइयों का अध्ययन करते हैं, जैसे किसी परिवार के अर्थव्यवस्था के अध्ययन, किसी व्यक्ति के, फर्म के, उद्योग के, ये छोटे लेवल पे हम इस जो अध्ययन करते हैं उसको व्यष्टि अर्थशास्त्र कहा जाता है। जबकि मैक्रो ECONOMICS जो है वो समष्टि अर्थशास्त्र जो है बड़े पैमाने के अध्ययन की बात मैंने करा था, जैसे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, विदेशी विनिमय, राजस्व, बैंकिंग, व्यापार चक्र, राष्ट्रीय आय, इसको हम समष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत रखा था। आगे मैंने बताया कि जो अर्थशास्त्र की किताब एक लिखी गई थी विष्णुगुप्त कौटिल्य के द्वारा मौर्य काल में, आपको पता होगा, जहां पे इन्होंने अपने राजनीतिक शास्त्र और लोक प्रशासन के बारे में बताया था। दूसरी चीज मैंने बताया कि अर्थशास्त्र के पिता एडम स्मिथ हैं। इन्होंने एक पुस्तक लिखा था वेल्थ ऑफ नेशन 1776 ईस्वी में, जिसमें इन्होंने कहा था कि अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है। आगे मैंने बताया कि कुछ व्यक्ति और भी थे जिन्होंने अर्थशास्त्र के विषय में अलग-अलग तर्क दिए, जैसे कि कार्ल मार्क्स ने अपने दास कैपिटल बुक में अर्थशास्त्र का उद्देश्य मानव समाज की प्रगति के नियम की खोज करना के बात कहा था, और जबकि रॉबिन्सन ने यह बात कहा था कि अर्थशास्त्र ही वास्तविक विज्ञान है, ठीक है।
आप सभी को पता होगा। आगे मैंने अर्थव्यवस्था के प्रकार को डिस्क्राइब किया आप सभी के बीच कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था किसको कहते हैं। तो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था उसको कहते हैं जहां पर उत्पादन के साधन पर निजी स्वामित्व हो, अर्थात राज्य का हस्तक्षेप सीमित हो। उदाहरण के लिए मैंने दो देश का भी नाम बता दिया। अगला है जो समाजवादी, जहां पर जो है धन संपत्ति का स्वामित्व और वितरण राज्य के नियंत्रण में होता है, उसको कहते हैं समाजवादी अर्थव्यवस्था। और मिक्स, जो कि भारत का मैंने उदाहरण देते हुए कहा कि भारत में दो तरह के मतलब कि मिश्रित अर्थव्यवस्था है, अर्थात पूंजीवादी अर्थव्यवस्था भी है और समाजवादी अर्थव्यवस्था भी है। और अगला दो पॉइंट और भी बताया मैंने कि खुली अर्थव्यवस्था उसको कहेंगे जहां पर आयात निर्यात पर न्यूनतम प्रतिबंध हो, और बंद अर्थव्यवस्था उसको कहेंगे जहां पर आयात और निर्यात पर पूर्ण प्रतिबंध हो। ठीक है, कुछ संदर्भों के साथ उत्तर कोरिया को माना गया है कि बंद अर्थव्यवस्था के ये अंतर्गत आता है। साथ में मैंने आज के क्लासेस में अर्थशास्त्र के कुछ महत्वपूर्ण किताबों के बारे में बताया जो कि परिचय वाले वीडियो में मुझे देना बहुत ही ज़रूरी था, जैसे कि wealth of nation Adam Smith द्वारा लिखा गया, दास कैपिटल कार्ल मार्क्स के द्वारा लिखा गया, nature of significance of economic science Robinson के द्वारा और प्रिंसिपल ऑफ ECONOMICS मार्शल के द्वारा, फाउंडेशन ऑफ जो इकोनॉमिक जो है वो एनालिसिस सैमुअल्सन के द्वारा लिखा गया। इस तरीके से हमने आज का बेसिक चैप्टर जो है कंप्लीट किया। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। बाकी इसी तरीके से हम धीरे धीरे लेवल को बढ़ाते चलेंगे और ECONOMICS को अच्छे तरीके से पढ़ते चलेंगे। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। चलिए तो कल मिलते हैं। इसका PDF मैंने दे दिया है, राइट साइड आप क्लिक कीजिए, PDF नोट्स में आपको ये प्रोवाइड हो जाएगा। थैंक यू सो मच, अगले वीडियो में मिलेंगे। इसको अच्छे तरीके से कंप्लीट कर लीजिएगा। बेसिक नॉलेज मैंने दिया है ECONOMICS का। आगे बढ़ते हैं अगले चैप्टर की ओर, ठीक है।